पीएम मोदी ने देश के विकास में सीएसआईआर के योगदान को जमकर सराहा। उन्होंने कहा, सीएसआईआर और एनपी, एनपीएल देश के टाइम कीपर हैं।
सीएसआईआर एनपीएल तो भारत का एक प्रकार से टाइम कीपर है, यानी भारत के समय की देखरेख व्यवस्था आपके ही जिम्मे है। जब समय की जिम्मेदारी आपकी है तो समय का बदलाव भी आपसे ही शुरू होगा। नए समय का, नए भविष्य का निर्माण भी आपसे ही दिशा पाएगा। साथियों, हमारा देश दशकों से क्वालिटी और मेजरमेंट के लिए विदेशी स्टैंडर्ड्स पर निर्भर रहा है, लेकिन इस दशक में भारत को अपने स्टैंडर्ड्स को नई ऊंचाई देनी होगी। इस दशक में भारत की गति, भारत की प्रगति, भारत का उत्थान, भारत की छवि, भारत का सामर्थ्य, हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग हमारे स्टैंडर्ड से ही तय होंगे। हमारे देश में सर्विसेज की क्वालिटी हो, सरकारी सेक्टर या फिर प्राइवेट सेक्टर, हमारे देश में प्रोडक्ट्स की क्वालिटी हो, चाहे सरकार बनाए या प्राइवेट सेक्टर, हमारे क्वालिटी स्टैंडर्ड्स ये तय करेंगे कि दुनिया में भारत और भारत के प्रोडक्ट्स की ताकत कितनी ज्यादा बढ़े।
प्रधानमंत्री ने कहा, मेड इन इंडिया को ऐसा ब्रांड बनाना चाहिए जिसकी वैश्विक स्वीकार्यता हो। मेड इन इंडिया ब्रांड में गुणवत्ता के साथ-साथ विश्वसनीयता भी होनी चाहिए।
इन इंडिया की न केवल ग्लोबल डिमांड हो बल्कि ग्लोबल एक्सेप्टेंस भी हो, ये हमें सुनिश्चित करना है। हमें ब्रांड इंडिया को क्वालिटी, क्रेडिबिलिटी के मजबूत स्तंभों पर और मजबूत बनाना है। साथियों, मुझे खुशी है कि भारत अब इस दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है।
पीएम मोदी ने कहा, भारत ने नाविक से नेविगेशन तक विकास की लंबी छलांग लगाई है।
आज भारत दुनिया के उन देशों में है जिनके पास अपना नेविगेशन सिस्टम है।
नाविक से भारत ने ये उपलब्धि हासिल करके दिखाई है। आज इसी और एक और कदम बढ़ा बढ़ा है। आज जिस भारतीय निर्देशक द्वारा लोकार्पण किया गया है, यह हमारे उद्योग जगत को क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाने के लिए प्रोत्साहित करेगा। अब food, edible oils, minerals, heavy metals, pesticide, pharma और टेक्सटाइल ऐसे अनेक क्षेत्रों में अपने सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल सिस्टम को मजबूत करने की तरफ हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं।